तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? फाइनली सिर्फ आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ TVS Jupiter 125 CC, TVS Sport और राइडर 125 सीसी। अगर आप लोग सोच रहे होगे कि मैं इनके बारे में रिव्यू करने वाला हूँ, तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है। आज मैं जो आप लोगों को बात बताने वाला हूँ बहुत ही डिफरेंट होने वाली है। इसमें मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि अगर आपको 2023 और 2024 की मॉडल की पहचान कैसे कर सकते हो आप लोग। इसमें ज़्यादा लंबा टाइम नहीं लगेगा, अगर आप वीडियो को एंड तक देखते रहेंगे तो आप लोगों को इतनी बढ़िया बातें पता चलने वाली है जो आप लोगों को कोई नहीं बताता पूरे यूट्यूब चैनल पे। ये मेरा आप लोगों से चैलेंज है, अगर आपको यूट्यूब पे कोई ऐसी वीडियो मिल जाए तो आप मेरा नाम बदल देना, आपको कोई भी आपको यूट्यूब पे ऐसी वीडियो नहीं मिलेगी, क्योंकि ऐसी वीडियो कोई बनाता ही नहीं है। पर मैं आप लोगों के लिए सिर्फ, क्योंकि आप लोग मुझे सपोर्ट करते हो इसलिए मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आया हूँ। अब मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि अगर आपने 2024 मॉडल और 2023 मॉडल की पहचान करनी है तो कैसे करनी है। जैसे आप ये स्टिकर देख पा रहे हो, ये देखिए, ये इंजन नंबर होता है, नीचे चेसी नंबर होता है, यहाँ पे टाइमिंग, टाइम टेबल जो भी होता है सारा कुछ बना होता है कि कब ये मैन्युफैक्चरर हुआ है, कब हुआ है। जैसे ये पी देख रहे हो, पी मतलब हो गया हमारा 2023 मॉडल, ठीक है ना। अभी क्या है, 23 मॉडल के 2023 में पी का पी बना हुआ था साइन, ठीक है ना। अगर 2024 मॉडल लेते हो तो उस पर कोई और साइन आएगा बना हुआ, तो उससे आप लोगों को पता चल जाएगा कि ये मॉडल अपडेट मॉडल है। अब जैसे ये आप जुपिटर देख पा रहे हो और अंदर ये जो आप देख रहे हो ना, ये ये चेसी नंबर होता है। ये चेसी नंबर से भी हम लोग पता लगा सकते हैं कि ये कौन सा मॉडल है, 2023 मॉडल है, 2024 मॉडल है। मतलब ये सब छोटी-छोटी बातों का अगर आप लोग ध्यान रखते हो तो आप लोगों को दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि अगर आप 23 मॉडल ले लेते हो 2024 के अंदर तो वही है, साल का नुकसान हो जाता है, बाई चांस गाड़ी बेचनी पड़ जाती है, तो हमें प्रॉब्लम का प्रॉब्लम्स जो होती है वो फेस करनी पड़ जाती है। पर आप लोग ये वीडियो देखकर आप ध्यान रख सकते हो कि हाँ, ऐसी गलती नहीं करनी है। बाकी बिल के अंदर भी मैन्युफैक्चरिंग वगैरह लिखी होती है, जब आपकी आरसी आती है उसमें भी आप लोगों को पता चल जाता है कि ये जो मैन्युफैक्चरिंग और अपना डेट ऑफ मतलब रजिस्ट्रेशन डेट वगैरह होती है, मतलब सब कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। कल को यही सब चीज़ें काम आती है, क्योंकि अब हम कोई दस बीस हज़ार रुपये वाली चीज़ तो ले नहीं रहे, लाख रुपए की गाड़ी आती है आजकल, चाहे वो स्कूटर हो चाहे वो बाइक हो, लाख रुपए से ऊपर का ही होता है सब कुछ। तो मेरे दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखते हो और मुझे ऐसी सपोर्ट करते रहोगे तो मैं आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे कंटेंट जो भी मैं करता हूँ सिर्फ अपने सब्सक्राइबर के लिए ही करता हूँ। अगर आप ये सब वीडियो को मेरी आगे शेयर करोगे, मुझे सपोर्ट करोगे, तो मैं आप लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया बढ़िया चीज़ लाऊँ। जैसे अभी आपने 2023 और 2024 का मैंने डिफरेंस आप लोगों को बता दिया कि आप लोग कैसे पता लगा सकते हैं कि ये 2024 मॉडल है या 23 मॉडल है।
बाकी मैं जब भी वीडियो बनाता हूँ, ज़रूरी नहीं कि मैं आप लोगों को सिर्फ रिव्यू करने के लिए वीडियो बना रहा हूँ कि हाँ भाई मैंने आप लोगों को बताने की इसके फीचर्स ये है। मैं आप लोगों को हेल्प भी करूँगा कि आप लोग कैसे पहचान कर सकते हो, गाड़ी में कोई इशू आएगा, सारा रिव्यू करता हूँ मैं। अगर आप लोग जो भी आप चीज़ का रिव्यू देखना चाहते हो, आप मुझे कमेंट कर सकते हो कि भैया हमें ये सब बताओ, ये बताओ। मैं आप लोगों को हर एक चीज़ शेयर करूँगा। बस आप लोग ऐसी सपोर्ट करते रहना मेरे को। Thank you.